दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना ब्लॉग कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और उस चीज़ के लिए कौन कौन से प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है, ऐसे कितने फ्री प्लेटफॉर्म हैं जिन पे आप अपना ब्लॉग बना सकते हैं और कुछ अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अपना नीश कैसे चूज़ कर सकते हैं और एक टॉपिक होता है वो क्या होता है। दोस्तों, अगर आपने जानना है तो प्लीज़ ये वीडियो आखिर तक देखते रहिए। और अगर मेरे YouTube channel पे आप नए हैं और अभी तक आपने मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए हुए सब्सक्राइब ऑप्शन में इसको जल्दी सब्सक्राइब करें। इसमें मैं ब्लॉगर, YouTube और Facebook से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूं, तो बिना सामान गवाए इसको जल्दी से सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से आपको बताऊंगा कि आप अपना ब्लॉग फ्री में बिल्कुल कैसे स्टार्ट कर सकते हो। आमतौर पे कई पेड मेथड भी हैं, उनके बारे में बताऊंगा, वेब होस्टिंग, डोमेन नेम और कुछ ऐसे फ्री, बिल्कुल फ्री प्लेटफॉर्म भी हैं जिनसे आप अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हैं, कुछ एक्सपीरियंस ले सकते हैं ब्लॉगिंग के लिए। आने वाले टाइम में जब थोड़ी बहुत अर्निंग होगी तो आप पेड मेथड पे भी जा सकते हो। दोस्तों, फ्री मेथड स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है। आने वाले टाइम में फ्यूचर बेस्ड ये जो ब्लॉगिंग है बहुत ही कमाल का फ़ायदा करने वाली है। दोस्तों, तो आप प्लेटफॉर्म कौन सा चूज़ करें, पहला हमारा ये माइंड में आता है कि हम फ्री प्लेटफॉर्म पे जाएं कि पेड मेथड पे जाएं। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, तो आप बिल्कुल फ्री मेथड से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं, आपको कुछ नहीं पता ब्लॉगिंग क्या होती है, कैसे टाइप करना होता है, तो आप गूगल के ब्लॉगस्पॉट है एक, वहाँ पे आप जा सकते हो, अपना ब्लॉग बना सकते हो। और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वीडियो दे रखी है उसके बारे में, तो आप वहाँ पे जाके भी चेक कर सकते हो। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो डाल रखी है मैंने ब्लॉगर के ऊपर। आप टम्बलर पे ब्लॉग बना सकते हो, आप हबस्पॉट पे ब्लॉग बना सकते हो, वेबली पे ब्लॉग बना सकते हो, .वर्डप्रेस पे आप ब्लॉग बना सकते हो और बहुत सारे अदर टूल्स हैं, अदर प्लेटफॉर्म हैं दोस्तों, जिन पे आप अपना ब्लॉग शेयर कर सकते हो। अपने ब्लॉग के थ्रू अपने कंटेंट को दूसरों के सामने रख सकते हो दोस्तों। यहाँ एक दूसरा मेथड है दोस्तों, वो है पेड मेथड, जिसमें आपने डोमेन नेम लेना है दोस्तों। उसमें आपने वेब होस्टिंग लेनी पड़ेगी, थीम लेनी पड़ेगी। तकरीबन आपका जो खर्चा होगा एक साल का लगभग ऑन एन एवरेज, जो मैं टेंटेटिव लेके चलूँ, 8 से 10 हज़ार का खर्चा होने वाला है आपका। अगर आप अच्छा डोमेन नेम लेते हो, अच्छी वेब होस्टिंग लेते हो, एक अच्छा कस्टमाइज थीम लेते हो दोस्तों, तो हम जो चलेंगे वो चलेंगे प्रायोरिटी पे, फ्री गूगल का जो टूल है उस पर चलते हैं दोस्तों।
तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर आता होगा कि ब्लॉगस्पॉट क्यों, अदर्स जो प्लेटफॉर्म है फ्री के वो क्यों नहीं। आमतौर पे जो ब्लॉगस्पॉट है वो गूगल का ही प्लेटफॉर्म है दोस्तों, ये एडवांटेज है। उसका जो सर्वर है बहुत स्ट्रॉन्ग सर्वर है, और जो अगर आपके इन फ्यूचर आपके ब्लॉग पे बहुत सारा ट्रैफिक आया तब तो वो ईजिली हैंडल हो सकता है। काफ़ी लिमिटेशन है आमतौर पे ब्लॉगस्पॉट पे। अगर आप थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो वर्डप्रेस पे तो आप वर्डप्रेस पे माइग्रेट हो सकते हो स्टार्टिंग में। अगर 8-10 हज़ार का अगर आप कॉस्ट लगा के चलो तो मिनिमम ये कॉस्ट बनती है इन चीज़ों में। अगर अच्छी होस्टिंग लेते हो, अच्छा थीम लेते हो तो कुछ पेड प्लगइन्स भी आते हैं, वो भी लेने पड़ेंगे आपको। तो आप इतना आप लेके चलिए कि आप इतना अफोर्ड कर सकते हो। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो ईजिली आप वर्डप्रेस पे शिफ्ट हो सकते हो, नहीं तो ब्लॉगस्पॉट है जिसकी वीडियो मैं बना रहा हूँ। आप मैं फ़िलहाल जो जिक्र कराऊंगा वो ब्लॉगस्पॉट के बारे में ही कर रहा हूँ दोस्तों। नीश क्या होता है और टॉपिक को कैसे आप चूज़ करते हो दोस्तों, ये आमतौर पे क्वेश्चन माइंड में आता है कैसे शुरू करें। नीश क्या होता है? नीश होता है जिसमें आपका बिल्कुल जिसमें आप अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, जिसमें आपका इंटरेस्ट है। ये बहुत ही अच्छा डिसीजन होता है दोस्तों। नीश यानी कि टॉपिक कौन सा रखें। आमतौर पे इन चीज़ों की कंफ्यूजन रहती है, लेकिन इसकी सॉल्यूशन भी है मेरे पास दोस्तों। टॉपिक आपने चूज़ करना है दोस्तों आपके एक्सपीरियंस या फिर ऐसा ब्लॉग आप तैयार कर सकते हो जिसमें लोग इजी अंडरस्टैंड हो सकें, आपके टॉपिक को अच्छी तरह से समझ सकें और आपका खुद का इंटरेस्ट हो। फॉर एग्जांपल आप क्रिकेट खेल रहे हो, क्रिकेट के बारे में काफ़ी टाइम हो गया आपको खेलते हुए, काफ़ी चीज़ें बारे में पता है आपको, तो आप क्रिकेट के बारे में ब्लॉग्स लिख सकते हो दोस्तों ईजिली। कुकिंग के बारे में अगर कोई माताएं बहनें हैं तो उनको भी आप कुकिंग के बारे में ब्लॉग लिखने के लिए कह सकते हो। काफ़ी लोग सर्च करते हैं इन चीज़ों को और आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। कुकिंग के बारे में हो गया, आपको अगर और कोई किसी चीज़ का इंटरेस्ट है, फॉर एग्जांपल ब्यूटी टिप्स देने का कोई इंटरेस्ट है, तो आप उन पे जा सकते हो। उसमें आप अपना ब्लॉग, अपनी प्रेजेंटेशन दूसरों के सामने रख सकते हो दोस्तों। ये होता है नीश यानी कि टॉपिक जो जिसमें आपका इंटरेस्ट है, आप कुछ लिख सकते हो, उस चीज़ का सोल्यूशन दे सकते हो उन लोगों को। आमतौर पे ब्यूटी पार्लर्स टिप्स होती हैं, ब्यूटी पार्लर्स होती हैं, माताएं बहनें होती हैं जो, वो भी इन चीज़ों को स्टार्ट कर सकती हैं ईजिली। क्रिकेट होगा जैसे मैंने आपको बताया अभी एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कुकिंग है, कुकिंग में आपका पैशन है तो कुकिंग के ऊपर आप ब्लॉग लिख सकते हो।
एंड नेक्स्ट है दोस्तों, जब आप ब्लॉग ले देते हो दोस्तों, आपने सिंपली पब्लिश करना है ब्लॉग स्पॉट पे। ब्लॉग स्पॉट पे कैसे पब्लिश करना है, अगर आपको कुछ नहीं पता तो मेरी ब्लॉगर की सारी वीडियोस देखिए दोस्तों। नीचे डिस्क्रिप्शन में ये भी दिखा देता हूँ, मैं ये भी बताऊंगा आपको कि कैसे स्टार्ट करना है। ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर वीडियोस बना रखी हैं दोस्तों। उसके बाद कैसे आपने थीम लेना है, रिस्पॉन्सिव थीम लेना है आपने, रिस्पॉन्सिव थीम कौन सा होता है, कैसे फाइंड करते हैं, फ्री थीम कैसे होते हैं। फ्री नट थीम बिल्कुल यूज़ मत कीजिए दोस्तों, फ्री थीम यूज़ कर लीजिए। अगर पेड थीम यूज़ कर सकते हो, एटलीस्ट आप डोमेन नेम ले सकते हो और थीम ले सकते हो अपने ब्लॉगर ब्लॉग स्पॉट के लिए। कारण है वो ये कारण है दोस्तों कि आपकी जो कंसिस्टेंसी है वो होनी चाहिए ब्लॉग के ऊपर। फॉर एग्जांपल, आमतौर पे लोग क्या करते हैं कि एक ब्लॉग डाल दिया, उसके बाद सोचते रहते हैं कि उसके ऊपर ट्रैफिक आएगा। दोस्तों बिल्कुल भी ट्रैफिक नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि ना ही गूगल को पता है ना ही दूसरे लोगों को पता है कि आपका इस चीज़ से आप गूगल को भी बताना जरूरी है दोस्तों। एंड then है दोस्तों मोनेटाइज। अगर जब तक आप मोनेटाइज नहीं करोगे तो गूगल एडसेंस की ऐड नहीं लग पाएगी दोस्तों, और जब तक गूगल एडसेंस की ऐड नहीं लगेगी या अदर नेटवर्क की ऐड नहीं लगी तो आप अर्निंग नहीं कर पाओगे दोस्तों। और दोस्तों थर्ड रीज़न है दोस्तों कि ट्रैफिक, कि आपने ब्लॉग भी पब्लिश कर दिया, अप्रूवल थोड़ा बहुत ट्रैफिक आ गया आपकी वेबसाइट के ऊपर, आपने गूगल एडसेंस की ऐड भी लगा दी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप हज़ारों में अर्निंग करना स्टार्ट कर दोगे दोस्तों। इसके लिए SEO की ज़रूरत पड़ती है। SEO क्या होता है, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक भी दिए हुए हैं मैंने, वो भी वीडियो आप जाके देख सकते हो दोस्तों। ट्रैफिक के लिए आप अपनी वेबसाइट के ऊपर सोशल मीडिया का यूज़ कर सकते हो, फेसबुक का ऐड का यूज़ कर सकते हो, फेसबुक पेज बना सकते हो, फेसबुक ग्रुप में शेयर कर सकते हो अपने नॉलेज को, एंड पिंटरेस्ट पे शेयर कर सकते हो आप, अदर प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम हुआ उस पर शेयर कर सकते हो, और भी बहुत सारे हैं जिन पे यूज़र बहुत सारे एक्टिव हैं, उन पे जाके आप शेयर कर सकते हैं, जिससे जो ट्रैफिक है आपके ब्लॉग के ऊपर आएगा, जिससे आपकी अर्निंग बढ़ेगी। यानी कहने का मतलब है fourth, make visibility of your blog. जितनी विजिबिलिटी ज़्यादा होगी आपके, कहने का मतलब ये है मार्केटिंग में कि जो दिखता है वो बिकता है। जैसे आमतौर पे आपने टीवी पे किसी प्रोडक्ट्स की ऐड देखते हो आप, तो उसकी विजिबिलिटी है, माइंड में क्लिक होता है कि हाँ यार इसकी ऐड देखी थी, ये चीज़ अच्छी है। अब फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ पार्ले जी का बिस्किट ले लेता हूँ, सभी को पता होगा कि पार्ले जी का बिस्कुट है, काफ़ी टाइम से चल रहा है और आज भी ऐड होती है उसकी।
तो इस चीज़ को एनालाइज करो कि माइंड में क्लिक करवाना है आपने, कैसे कि क्लिक करवाना है माइंड में, वो आपने देखना है इस चीज़ को। आपने ब्लॉग पब्लिश कर दिया, ब्लॉग पब्लिश करने से पहले आपने प्रॉपर रिसर्च करनी है अपने टॉपिक के ऊपर दोस्तों। ब्लॉग प्रमोशन का बहुत अच्छा मोटिव है दोस्तों ब्लॉग प्रमोशन। ब्लॉग प्रमोशन के लिए आप रिसर्च करते हो कि जो मैं दिखा रहा हूँ क्या वो सही है, सही टाइम है दिखाने का। फॉर एग्जांपल मैं अगर मोबाइल दिखा रहा हूँ 1100 नोकिया का, क्या उसका ट्रेंड है? नहीं है ट्रेंड। 1600 मोबाइल का ट्रेंड है। और अगर मैं दिखा रहा हूँ आपको यहाँ पे प्रोस एंड कॉर्न और अनबॉक्सिंग दिखा रहा हूँ नोकिया के फ़ोन्स की, तो उसका कोई ट्रेंड नहीं है, उसका कोई वर्थ नहीं है दोस्तों। रिपेयर करनी सिखा रहा हूँ मैं उसको कैसे रिपेयर करते हैं। ऐसे फ़ोन जिनका 3-4 साल पहले बाइकआउट हो चुका है, यानी कि लोग पसंद नहीं करते उस कंटेंट को, उस कंटेंट को बिल्कुल भी पब्लिश नहीं करना आपने। आपने पब्लिश करना है जैसे आईफोन X के बारे में, जो आज के ट्रेंडिंग में है, जो ट्रेंडिंग टॉपिक है उसको उठाइए जिसमें लोगों का इंटरेस्ट है, लोग बाय करते हैं और लोग उस चीज़ के फीचर्स और उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, और उसके आप अपने ब्लॉग के माध्यम से आप इन चीज़ों को बता सकते हो। सोशल मीडिया से आप बहुत अच्छा ट्रैफिक गेन कर सकते हो दोस्तों। फेसबुक पे बहुत सारे इंडियन यूज़र्स हैं जो फेसबुक यूज़ करते हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं वो भी फेसबुक यूज़ करते हैं, और जो पढ़े लिखे हैं वो भी फेसबुक यूज़ करते हैं दोस्तों। आमतौर पे कंटेंट सभी को चाहिए, किसी को कोई कंटेंट अच्छा लगता है, किसी को कोई कंटेंट अच्छा लगता है, किसी को किस वे में अच्छा लगता है। कंटेंट कई बार वही होता है, लेकिन थोड़ा सा तरीका बोलने का वो लिहाजा जो होता है वो अलग हो जाता है दोस्तों। और जब ट्रैफिक आएगा आपके ब्लॉग के ऊपर, तो जो ट्रैफिक आता है, जो यूज़र्स आते हैं, उसके क्वेश्चन और आंसर का भी रिप्लाई कीजिए आप। फॉर एग्जांपल सोशल मीडिया के थ्रू जो ट्रैफिक आ रहा है, और अपना जो क्वेश्चन आंसर है वो क्वेरा पे डाल सकते हो आप medium.com पे जा सकते हो, वहाँ पे भी है काफ़ी अच्छे। आपको बताऊंगा मैं आने वाले वीडियोस में कि बैकलिंक क्या होता है, बैकलिंक बनाते कैसे हैं, किन किन तरह के बैकलिंक्स होते हैं। जो विजिबिलिटी है आमतौर पे दोस्तों वो मेन होती है आपके ब्लॉग के लिए, और जो कंटेंट आपने ढूंढना है what the people want, कि आज के दौर में लोग क्या देखना पसंद करते हैं, क्या सोचना पसंद करते हैं। आमतौर पे आज के टाइम में टिकटॉक की वीडियोस हैं काफ़ी चल रही हैं, काफ़ी ट्रेंडिंग में चलती हैं। आने वाले टाइम में क्या कुछ और आ जाए क्या पता आपके बारे में। आज से 8-10 साल पहले जब जियो नहीं आया था तो लोगों को इंटरनेट के बारे में इतनी नॉलेज थी ही नहीं। लेकिन जैसे ही जियो आया तो इतना डिजिटल हो गया है इंडिया, लोग डिमांड करने लग गए कंटेंट को, यूट्यूब पे डालने लग गए। और that's it दोस्तों, इस तरह से आप अपना एक ब्लॉग क्रिएट करके फ्री में, नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर वीडियो देखना आप कि कैसे आपने ब्लॉग तैयार करना है, SEO कैसे करनी है, SEO होती क्या है एक्चुअल में, और रिस्पॉन्सिव थीम कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है उसको, कैसे कस्टमाइज करना है। आमतौर पे मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं ऑलरेडी ब्लॉगर के ऊपर, फ्री जो टूल है गूगल का उसके ऊपर काफ़ी अच्छी वीडियोस बना रखी हैं, वो जाके ज़रूर देखिए। और अभी से आज से ही स्टार्ट कीजिए, जैसा भी कंटेंट आपको लिखना आता है दोस्तों। अगर आज आप लिखना स्टार्ट करोगे, आज आपकी गलती हुई, फिर नेक्स्ट टाइम आपने उस गलती को इम्प्रूव किया, थोड़ा सा और बड़े लिखने की कोशिश की, फिर नेक्स्ट डे और अच्छा लिखने की कोशिश की, एट लास्ट महीने, 2 महीने, 3 महीने बाद आपको एक काफ़ी अच्छी नॉलेज गेन हो जाएगी कि कैसे एक ब्लॉगर होता है क्या एक्चुअल में, ट्रैफिक कैसे आता है और कैसे आप व्यूज़ लेके आ सकते हो उसके ऊपर। इस तरह से आप अपना फ्री का ब्लॉग तैयार कर सकते हैं गूगल ब्लॉगस्पॉट पे और कुछ ना कुछ अर्निंग कर सकते हो by Google AdSense, other Google alternative या एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू, या स्पॉन्सरशिप भी होती है उनके थ्रू भी आप यहाँ पे कुछ अर्निंग कर सकते हो। एंड कोई भी अगर सवाल जवाब है आपका तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। और जो आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए हुए सब्सक्राइब सेक्शन को जल्दी से सब्सक्राइब करें। इसमें मैं ब्लॉगर, यूट्यूब और फेसबुक से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूँ जो आपके काम आती हैं। Thank you for watching this video.